Hey yo what's up guys, it's your boy AjayRocksYT here. तो गाइस आप सभी को जैसे कि पता ही होगा कि farlight 84 pc वाला वर्जन हमें बहुत ही जल्द खेलने को मिलेगा और आपने अभी तक farlight 84 का ऑफिशियल फोरम नहीं भरा है जो कि टेस्टिंग के लिए आने वाला है farlight 84 का पीसी वाला वर्जन, उसके लिए डेडिकेटेड फॉर्म निकल चुका है, तो आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर से चेकआउट करना और उस फॉर्म को पूरा भरना, उससे ही आपको चांस मिलेगा farlight 84 का पीसी वाला वर्जन टेस्टिंग करने के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं मिनिमम स्पेक्स के बारे में, क्या मिनिमम स्पेक्स होंगी farlight 84 pc को चलाने के लिए। तो, तो कोई ज़्यादा हाई एंड डिवाइस आपको नहीं चाहिए farlight 84 का पीसी वाला वर्जन चलाने के लिए, आपके पास मिनिमम स्पेक्स में भी चल जाएगा। तो आज हम उसी पे बात करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब करो, 300 का लाइक ऐप जरूर से पूरा करना और अभी तक शेयर नहीं किया शेयर करो अपने दोस्तों के साथ जो भी farlight 84 खेलते हैं। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहली मैं बात करूँ ओएस की, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो सबसे पहले आपके पास होना ही चाहिए विंडोज 7। तो हाँ, ये सबसे पहले आपको चीज़ देखना होगा कि आपके पीसी में विंडोज 7 होना ही चाहिए। अगर एक्सपी है तो आप नहीं चला पाओगे, विंडोज 7 तो होना ही चाहिए। तो गाइस सेकंड बात करें प्रोसेसर की, तो यहाँ पर आपके पास अगर इंटेल का प्रोसेसर है तो इंटेल कोर टू ड्यूओ सीपीयू होना चाहिए 3.5 या फिर 2.5 गीगाहर्ट्ज़ वाला। अगर एएमडी का आपके पास सीपीयू है तो उसके अंदर आपके पास एपीयू होना चाहिए एएमडी ए फोर सीरीज का। तो इसके बाद बात करें मेमोरी की, यानी कि रैम की, तो टू जी बी रैम तो आपके पास होना चाहिए पीसी में अगर आप farlight 84 pc वाला वर्जन खेलना चाहते हैं। तो अब बात करते हैं सबसे मेन चीज़ की, यानी कि ग्राफिक्स कार्ड। तो सभी लोगों को पता ही होगा कि जितने भी पीसी की गेम्स होते हैं उसमें हमें ग्राफिक कार्ड की नीड तो होती ही होती है, लेकिन इसमें आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई भी ग्राफिक्स कार्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी farlight 84 का पीसी वाला वर्जन चलाने के लिए। आपके इंटेल एचडी ग्राफिक्स और आपके एएमडी के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स में ही आपका farlight 84 का पीसी वाला वर्जन चल जाएगा। कहने की बात यह है कि आपको कोई सा भी ग्राफिक्स कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी farlight 84 के पीसी वाले वर्जन चलाने के लिए। तो गाइस होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पे पहले बार आए तो सब्सक्राइब करें। बेवजह आप रख दो।